दादी माँ के घरेलू नुस्खे अपना कीमती समय निकाल कर ज़रूर देखें। नंबर एक एक चम्मच दही में चुटकी भर कॉफ़ी मिलाकर चेहरे पर मसाज करने से चेहरे का रंग साफ होता है। नंबर दो, खांसी से छुटकारा पाने के लिए पुदीने की चाय में नमक डालकर पिए, इससे पुराने से पुराने खांसी में भी आराम मिलता है। नंबर तीन, चाय की जगह आयुर्वेदिक पेय की आदत बनाएँ, हमेशा निरोगी रहेंगे। नंबर चार, गर्भावस्था में सेब खाने से बच्चे को अस्थमा की बीमारी से बचाया जा सकता है। नंबर पाँच, पनीर खाने से हमारी याददाश्त तेज हो जाती है। पनीर में पाए जाने वाला विटामिन बी बॉडी में जाकर याददाश्त को बढ़ाता है। नंबर छः, सौंफ खाने से आपका वजन कम होता है, साथ ही दिल की बीमारियों से भी यह बचाता है। नंबर सात, देसी गाय के घी का प्रयोग करें, अनेक रोग दूर होंगे और वजन नहीं बढ़ेगा। नंबर आठ, अपना वजन कम करना चाहते हैं तो सुबह नाश्ते में मूंग की दाल का चीला खाना शुरू कर दें, क्योंकि इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन होता है जो वजन को घटाने में काफ़ी महत्वपूर्ण होता है। नंबर नौ, सुबह उठकर मुंह में पानी भरकर आंखों पर पानी के छींटे मारने चाहिए, इससे आंखों की रोशनी बढ़ती है। नंबर दस, रुक रुक कर बोलने वाले या हकलाने वाले व्यक्ति को जीभ के नीचे तेजपत्ता रखकर चूसना चाहिए, इससे उसके हकलापन और तुतलापन की समस्या दूर हो जाएगी। नंबर ग्यारह, अगर आपके घर में चूहे और रपचूहे से परेशान हैं तो उन्हें भगाने के लिए चौहान के आगे रास्ते पर काली मिर्च का पाउडर डाल दें, सारे चूहे भाग जाएंगे। नंबर बारह, ज़्यादा से ज़्यादा मीठी नीम करी पत्ती को अपने सब्जियों में डालें, सभी का स्वास्थ्य ठीक रहेगा। टिप्स नंबर तेरह, नाश्ते में अंकुरित अन्न शामिल करें, पोषक विटामिन और फाइबर मिलेंगे। नंबर चौदह, सुबह के खाने के साथ देसी गाय के दूध का बना ताज़ा दही लें, पेट ठीक रहेगा। नंबर पंद्रह, भोजन का समय निश्चित करें, पेट ठीक रहेगा। भोजन के बीच में बात ना करें, भोजन ज़्यादा पोषक देगा। नंबर सोलह, ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें लोहे की कढ़ाई में ही बनाएं, इससे आयरन की कमी किसी को भी नहीं होगी। नंबर सत्रह, आप चीनी कम से कम प्रयोग करें, सारी उम्र हड्डियाँ ठीक रहेंगी। चीनी की जगह आप बिना मसाले का गुड़ या देसी शक्कर ले सकते हैं। नंबर अठारह, चाय की जगह आयुर्वेदिक पेय की आदत बनाएं, हमेशा निरोगी रहेंगे। नंबर उन्नीस, रसोई में घुसते ही नाक में घी या सरसों का तेल लगाएं, इससे सिर और फेफड़े स्वस्थ रहेंगे।
नंबर बीस, करेला, मेथी और मूली यानी कि कड़वी सब्जियाँ भी खाएँ, इससे रक्त शुद्ध रहेगा। नंबर इक्कीस, मटके वाले से ज़्यादा ठंडा पानी ना पिए, दांत ठीक रहेंगे। नंबर बाईस, प्लास्टिक और एल्युमिनियम रसोई से हटाए, दोनों ही कैंसर के बड़े कारक हैं। टिप्स नंबर तेईस, माइक्रोवेव ओवन का प्रयोग करने से कैंसर होने का खतरा हो सकता है। नंबर चौबीस, खाने की ठंडी चीज़ें कम से कम खाएँ, यह पेट और दांत दोनों को खराब करती है। नंबर पच्चीस, तली भुनी चीज़ें खाना छोड़ दे, वज़न नियंत्रित रहेगा और एसिडिटी भी ठीक रहेगी। नंबर छब्बीस, मैदा, बेसन, छोले, राजमा और उड़द कम खाएँ, गैस की समस्या से आप बचे रहेंगे। नंबर सत्ताईस, अदरक अजवाइन का प्रयोग को बढ़ाएँ, गैस और शरीर के दर्द कम होंगे। नंबर अट्ठाईस, रात को आधा चम्मच त्रिफला एक कप पानी में डालकर रखें। सुबह कपड़े से छानकर इस जल से आँख को धोए, चश्मा उतर जाएगा। छानने के बाद जो पाउडर बचे उसे फिर एक गिलास पानी में डालकर रख दे, रात को पी जाए, पेट साफ होगा और सभी कभी कोई रोग एक साल में नहीं रहेगा। नंबर उनतीस, रात को आधा चम्मच कच्चा जीरा भिगो के रख दें। सुबह खाली पेट चबाकर खा लें, फिर वह पानी पी लें। इससे एसिडिटी खत्म हो जाएगी और इससे वज़न भी कम होता है। नंबर तीस, आप एक्यूप्रेशर वाले पिरामिड प्लेटफॉर्म पर खड़े होकर खाना बनाने की आदत को बना लें तो सारी बीमारियाँ शरीर से बाहर निकल जाएँगी। नंबर इकतीस, घर में फर्श, दीवार या छत पर दरार न पड़ने दें। अगर ऐसा कभी हो तो उसे तुरंत भरवा दें। घर में दरारों का होना अशुभ माना जाता है। नंबर बत्तीस, कभी कभी नमक हल्दी में दो बूंद सरसों का तेल डालकर दांतों को उंगली से साफ करें। दांतों पर कोई रोग नहीं टिक सकता। नंबर तैंतीस, सुबह के खाने के साथ घर का जमाया देसी गाय का ताज़ा दही जरूर शामिल करें, प्रोबायोटिक का यह काम करेगा। नंबर चौंतीस, रस निकले नींबू के चौथाई टुकड़े में जरा सी हल्दी, नमक और फिटकिरी रखकर दांत पर मलने से दांतों का कोई भी रोग नहीं रहेगा। नंबर पैंतीस, सर्दी हो या गर्मी, खूब पानी पिए ताकि शरीर में पानी की कमी ना हो। पर्याप्त मात्रा में पानी रहेगा तो स्किन डेड नहीं होगी होगी और ग्लो हमेशा बना रहेगा। नंबर छत्तीस, ग्लिसरीन, नींबू और गुलाब जल मिलाकर एक मिश्रण बना लें और रोज़ाना इस मिश्रण को चेहरे और हाथों पर लगाएँ। 20 मिनट के बाद धो लें, त्वचा आपकी चमकदार हो जाएगी। नंबर सैंतीस, यदि आपको अक्सर मुंह में छाले होने की शिकायत रहती है तो रोज़ाना खाना खाने के बाद गुड़ को चूसना ना भूलें। ऐसा करने से छाले आपसे बहुत दूर रहेंगे। नंबर अड़तीस, तेज से दर्द से छुटकारा पाने के लिए सेब को छीलकर बारीक काट लें, उसमें थोड़ा सा नमक मिलाकर सुबह खाली पेट खाएं। नंबर उनचालीस, यदि शरीर पर कहीं जल गया हो, तेज धूप से आपकी त्वचा झुलस गई हो या त्वचा पर झुर्रियाँ हो या कोई भी त्वचा रोग हो तो कच्चे आलू का रस निकालकर लगाने से बहुत ही फायदा होता है। नंबर चालीस, मक्खन में थोड़ा सा केसर मिलाकर ओठ पर रोज़ाना लगाने से काले ओठ भी गुलाबी होने लगते हैं। टिप्स नंबर इकतालीस, मुंह की बदबू से आप परेशान हो तो दालचीनी का टुकड़ा मुंह में रखें, मुंह की बदबू तुरंत ही दूर हो जाती है। नंबर बयालीस, जो औरतें नरम और फूली हुई रोटी खाती है उनके पेट और कमर की चर्बी नहीं बढ़ती है। नंबर तैंतालीस, किडनी स्टोन से बचना है तो नियमित रूप से तरबूज का सेवन करना चाहिए। नंबर चौवालीस, जो व्यक्ति ज़्यादा शांत रहते हैं उनका दिमाग तेज होता है। नंबर पैंतालीस, रात को सोने से पहले पेशाब करने से किडनी को कभी कोई नुकसान नहीं होता है। टिप्स नंबर छियालीस, यदि आपको अक्सर सर दर्द से परेशानी रहती है तो आपको पालक के सेवन से बचना चाहिए। धन्यवाद दोस्तों, मेरी टिप्स यहाँ पे ख़त्म हुई। मेरी टिप्स आपको कैसी लगती है कमेंट में ज़रूर बताएं। अगर अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक करें। मेरे चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब करें और शेयर करें। बेल का बटन दबाना बिल्कुल ना भूलें। फिर हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें, बहुत ही ख्याल रखें। धन्यवाद।